गुड मॉर्निंग हाई वेल्कम टो एसके और जीनी और सुबह हो गई आपके साथ गुड मॉर्निंग और सुबह की चाय आप पिरते होगे और मेरी हुई यह सुबह आज यह तुटे है क्योंकि आज है छुट्टी का दिन हाउसकीपिंग अटेंडिन है आज छुट्टी पर ह कपकेक और रोमियो रोमियो एकदम नीन में सोया हुआ है और कपकेक अभी उठा है सुबह और करेगा नास्ता और उसके नाख पर लग चुपा है नाखुन का निशान उसको भी हम ठीक करेंगे और आज है छुट्टी तो क्या करेंगे आज की दिन देखेंगे आज बारी रूप तुझा मल सगड़ा तु प्यारी तू तूझी जलक वेगडे श्रीवलली नजरेत तू बहर ले तूझी जलक वेगडे श्रीवलली काड़ जात तू रुत ने तूझी जलक वेगडे श्रीवलली नजरेत तू बहर ले तूझी जलक वेगडे श्रीवलली काड़ जात तू रुत ने तूझी जलक वेगडे श्रीवलली ना मॉर्नीं और आज हॉलिडे है और दुपयर में ले रहे हैं वे श्रीवलली बात वह भी बाक्सनी में गुप एकदम सनलाइट आ रही है विटामिंट डी पॉडियू में लेगी और एक नंबर लगेगा इसलिए लेना चाहिए सनलाइट और एक जूस के साथ सन पाथ से क्या क्या बेनिफिट होते हैं वह आपको यह इजा दिखने होले चानल पर मिल जाएगे सन पाथ के बेनिफिट देखने के लिए चैनल पर जाएगे वेलकम टू एस्ट योजिनी और हो चुके है शाम का टाइम और जरा वाक पर जाएगे और देखेजिए पुल्रे वाक इवनिग और तोसाइटी के नीचे और आउटकेट और लाइक और शेयर कर दो और वीडियो का अच्छे रिस्पॉंस आ रहे हैं वैसा रहेगा इसका यह लोग रहता है एक कर वाक शेङर है में शेड्वरे हम से शेटी संपराएं है अचिए स करे दो शेडिशके लाड़ा ना बेफिति कीक अध है पूस ब्रहा बहुर्स तो पाट प्लोशस्पॉशस परता का पेना ना के सुटमक सेटालिश देज़एं और वाकिंग वाकिंग करते करते आ चुके हैं साही बबा मंदिर के यहां पर और शेविंग कर लिए एक माइने वन मन्त के बाद पीर्ड आई गी एक नमबर तब तक वेट करेंगे और ये गवन पाटा से कनेक्ट हो रहा है जो हाइवे फ्लाइ ओवर वो जाएगा सीगा पूरन पूरन के साइड में जाएगा वो फ्लाइ ओवर कंस्ट्रक्शन वर्क हो चुका है उसका पूरा और स्टार्ट और वाकिंग करते करते एक दम मस्ट डेस्टिनेशन पर आचुके फ्रेश यह आपको मिलीगी यह आप और प्लांटिंग भी एक नमबर किया है यह आप पर वाकिंग पर आप आओगे ना तो एक नमबर और भाईकला के जू में आया है नया शेर नया न्यू टाइगर बॉन तो भाईका रजाना मत बुलना में भी जाने का सोच रहो हूँ और चलते चलते जाएंगे साही बाब मंदीर के अंदर और टाइम हो चुका है 5.29 तो आज के हॉलिडे के दिन जाएंगे साही बाब मंदीर आ चुके है साही बाब का देशन हो चुका है इविनिंग टाइम 5.30 और ब्लॉग एंड करने का टाइम आ चुका है और आप साही बाब मंदीर आ रहे हो तो सुबह स्चे बजे होती है कारखड आरती साड़े छे बजे होता है सनान और साथ बजे होती है आरती सब भगवानों के तो आपको आना है तो आप आ सकते है और इविनिंग आरती का टाइम है छे बजे और संसेट मिलते हुए यहां से आपको संसेट व्यू भी आएगा संसेट देखना है तो यह जगे पे आप वोकी करने आ सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो लाइक करो शेर करो और इंस्ट्राग्राम पर भी नीचे जाके फॉलो करो साइरो इंदा